Good morning student, class eleventh geography. हमारा चैप्टर चल रहा था पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास। इसके बारे में हमने देखा था कि किस प्रकार ग्रहों का निर्माण, किस प्रकार ब्रह्मांड की उत्पत्ति, निहारिका जो देतारक सिद्धांत था वो हमने देखा, बिग बैंग थ्योरी के बारे में हमने पढ़ा और तारों का निर्माण और ग्रहों का निर्माण हम हमारी पिछली क्लासों में पढ़ चुके हैं। आज की जो क्लास है उसमें हम सौर मंडल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जितना आपकी बुक में दे रखा है उतना ही हम पढ़ेंगे और ज़्यादा इसकी विस्तृत जानकारी नहीं लेंगे। और हाँ, आपको मैं मॉडल जो ओरल में आपको मैं बता दूंगी, कुछ एक्स्ट्रा है तो ठीक है। अब देखिए सौर मंडल, हमारे सौर मंडल में आठ ग्रह हैं। निहारिका को सौर मंडल का जनक माना जाता है। यानी जो हमारा सौर मंडल है उसमें पहले आपने पढ़ा होगा कि छोटी क्लासों में आपने देखा था कि नौ ग्रह थे। अब जो 2006 के बाद प्लेटो को हटा दिया गया है और आठ ग्रह ही रह गए हैं। निहारिका जो है हमारी उसमें सौर मंडल क्या है, एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हमने ये भी पढ़ा था हमारी पिछली क्लासों में कि ब्रह्मांड में असंख्य निहारिकाएं और असंख्य सौर मंडल हैं, है ना। इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं और आपने छोटी क्लासों में भी ये पढ़ा होगा। उनके ध्वस्त होने व कोड़ के बनने की शुरुआत लगभग पाँच से पाँच पॉइंट छः अरब वर्ष पूर्व <coughs> व ग्रह लगभग चार पॉइंट छः से पाँच पॉइंट छप्पन अरबों वर्ष पहले बने हैं। ये वाली बात भी हमने पढ़ ली थी अगर आपको याद है तो। तो जो निहारिका थी वो उसकी जो बनने की जो अवस्था है वो कितने साल पहले हो गई थी, पाँच या पाँच पॉइंट छः से अरब वर्ष पहले हो गई थी। और जो ग्रह थे वो चार पॉइंट छः या चार पॉइंट पाँच छः अरब वर्ष पूर्व ही बन गए थे। हमारे सौर मंडल में सूर्य तारा है, आपने ये भी पढ़ा होगा कि सूर्य को एक तारे की उपमा दी गई है। आठ ग्रह और वह तिरसठ उपग्रह हैं। कितने ग्रह हैं? आठ तो ग्रह हैं और तिरसठ उपग्रह हैं और लाखों छोटे छोटे पिंड हैं जिन्हें क्षुद्र ग्रह या ग्रहों के टुकड़े कहा जाता है। देखो आपने पढ़ा होगा था कि हमारी पिछली क्लास में कि बिग बैंग हुआ था, एक भयानक विस्फोट हुआ था, है ना। एक छोटा सा हम कह सकते हैं एक अणु था या परमाणु था, उसमें भयंकर एक विस्फोट हुआ था जिसका घनत्व असंख्य था। हमने ये सब पढ़ चुके, उसका घनत्व बहुत अनलिमिटेड था, इसके सब के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो उसमें से जो बड़े पिंड थे उनको तो ग्रह मान लिया और जो छोटे छोटे टुकड़े थे उन्हें हमने क्या बोला है, क्षुद्र ग्रह बोला है। धूमकेतु, धूमकेतु के बारे में आपने पढ़ा होगा। धूमकेतु क्या होता है कि सौर मंडल में होता है, ये धूलों, बर्फ और गैसों से बना हुआ होता है, है ना। इसमें देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, ये देखो जो चीज़ें मैं बोल रही हूँ वो आप नोट करते जाइएगा। उसमें कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और अमोनिया जैसी गैसें इसमें होती है। और जिस प्रकार ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वो भी क्या करता है, अंडाकार जो पथ पे क्या करता है <coughs> सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है। परंतु इसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में छोटे छोटे कण होते हैं, धूल के, बर्फ़ के, है ना, खंड होते हैं छोटे छोटे और इसमें खूब सारी गैसें होती हैं। तो जैसे वो हमारे पास से या हम जब उसको देखते हैं तो ऐसा लगता है कि एक पूंछ वाला तारा गुजर है, कि एक तारा है जिसके क्या पूंछ है। वो पूंछ हमें इसलिए दिखती है क्योंकि उसके अंदर गैसों की मात्रा ज़्यादा है। तो जब वो निकलता है तो ऐसे लगता है जैसे कि उसके पूंछ है। देखिए जो ये धूमकेतु है, इसके बारे में भी हमारे टॉपिक आया हुआ है बुक में, तो उसके बारे में हम विस्तार से जब हमारी अगली क्लासें होंगी और हमारा जब पाठ आएगा जिसमें हम धूमकेतु, उल्कापिंड इन सब के बारे में पढ़ेंगे तो इसके विस्तृत बारे में, इसके बारे में पढ़ेंगे भी हेली नाम का एक धूमकेतु है, ये सब हम इसके बारे में पढ़ेंगे, धूमकेतु की किसने खोज की थी, ये सब कुछ पढ़ेंगे। आज जो हमारा चल रहा है सौर मंडल, तो हमने ये बात कर चुके हैं कि सौर मंडल में आठ ग्रह हैं और इनके निर्माण, भाई ग्रहों का निर्माण कब हुआ था, चार अरब वर्ष पूर्व हो गया था, ठीक है। और हमारा जो सौर मंडल है इसमें आठ ग्रह हैं, तिरसठ उपग्रह हैं और कई क्षुद्र ग्रह हैं और धूमकेतु और जो धूलिकण व गैस हमारे सौर मंडल में पाई जाती है। अब देखिए इन आठ ग्रहों में बुध, शुक्र, पृथ्वी व मंगल भीतरी ग्रह कहलाते हैं। देखिए जो आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा, शायद आपको याद भी होगा कि सूर्य के बाद पहले बाद में कौन आता है, बुध ग्रह आ जाता है, है ना। फिर उसके बाद में कौन सा ग्रह आता है, शुक्र आता है। आपको अगर यह पढ़ा है पहले क्लासों में तो फिर पृथ्वी और फिर मंगल, ठीक है ना। इस प्रकार ये ग्रह आते हैं। पहले बुध आ रहा है, उसके बाद कौन सा ग्रह आ रहा है, शुक्र। आप एक डायग्राम बना लीजिए आपकी बुक में। आ, मैं इसका जो एक पिक है ऐसे सीक्वेंस है इन ग्रहों की, वो मैं अपनी जो अगली क्लास होगी उसमें मैं डाल दूंगी। इस वाली क्लास में मैं डाली, मैंने डाला नहीं है, तो अगली जो पिक है, अगली जो क्लास होगी उसमें मैं डाल दूंगी। जो कल आएगा आपके पास वीडियो, उसमें इनकी सीक्वेंस से एक पिक भेज दूंगी मैं। तो देखो ये सूर्य है, है ना, ये क्या है, सूर्य। इसके बाद कौन सा ग्रह आ गया, बुध, फिर शुक्र और फिर पृथ्वी और फिर मंगल। ये आपको याद रखना है इनको सीक्वेंस से आप भी। इन ग्रहों को क्या कहते हैं, इन ग्रहों को बोलते हैं हम, हम बोल देंगे प्राथमिक ग्रह, ठीक है ना। अब देखिए क्यों बोलते हैं उसके बारे में हम देख लेते हैं, क्योंकि ये ग्रह सूर्य व शुद्ध ग्रहों के बीच की पट्टी स्थित है। अब इसका मैं आपको बताती हूँ। अन्य चार ग्रह बाहरी बाहरी ग्रह कहलाते हैं। पहले चार ग्रह <coughs> सॉरी पहले चार ग्रह बाहरी ग्रह कहलाते हैं और जो बाद वाले जो ग्रह हैं उन्हें बोला जाता है जोवियन ग्रह कहा जाता है। एक बार इसको पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको समझा दूंगी। पहले चार प्राथमिक ग्रह भी कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि ये पृथ्वी की भांति ही शैलों व धातुओं से बने हैं और अपेक्षाकृत अधिक घनत्व वाले हैं। अन्य चार ग्रह गैसों से विशाल ग्रह व जोवियन ग्रह कहलाते हैं। जोवियन का अर्थ पृथ्वी जैसे कि जो आपको पता है ना, बृहस्पति, सॉरी पृथ्वी नहीं बृहस्पति, जिसको हम क्या कहते हैं, जुपिटर कहते हैं, आपको पता ही है, इंग्लिश में जुपिटर कहा जाता है ना, मंगल को मार्स कहा जाता है, पृथ्वी को अर्थ कहा जाता है, इनके अलग इंग्लिश नाम है ना। तो जुपिटर की तरह इसमें अधिकतर प्राथमिक ग्रहों में विशाल हैं और हाइड्रोजन व हीलियम से बना संघन वायुमंडल है। सभी ग्रहों का निर्माण 4.6 अरब वर्षों पहले एक समय में हुआ था। देखिए हम बात कर रहे हैं कि सूर्य है, सूर्य के बाद सीक्वेंस क्या थी, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये ग्रह आ जाते हैं, ठीक है ना। बुध आ जा आ गया, सूर्य, सूर्य आ गया है ना, सूर्य के बाद कौन आ गया, बुध आ गया, उसके बाद शुक्र आ गया, पृथ्वी आ गया और फिर मंगल, ठीक है। इन चारों ग्रहों को कहा जाता है प्राथमिक ग्रह। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जिस ये हमारी जो पृथ्वी है ना तीसरे नंबर पे, ये हमारी पृथ्वी है तीसरे नंबर पे, ये पृथ्वी जिस प्रकार शैलों और धातुओं से मिली बन के बनी है, उसी प्रकार ये जो तीनों ग्रह हैं कौन कौन से, जो शुक्र है, बुध है और मंगल है, वो भी उसी प्रकार बने हुए हैं, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, प्राथमिक ग्रह, यानी पृथ्वी जैसी इनकी विशेषताएं हैं, ठीक है। इसके बाद जो चार ग्रह और आएंगे, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। यहाँ पे ऐसे सीक्वेंस चलता रहता है, यहाँ पे आता है बृहस्पति, बृहस्पति के बाद आगे आ जाता है शनि और फिर अरुण और वरुण। इन्हें कहा जाता है जोवियन ग्रह, क्योंकि देखो हमने जब हमारे तारों का निर्माण हमने पढ़ा था तो हमने देखा था कि गैसों का जो झुंड हुआ था, एकत्रित हो गई थी अंतरिक्ष में, ब्रह्मांड में गैसें, और उनमें संघनन हो गया था और इस प्रकार झुंड बना लिए थे और उससे तारों का निर्माण हुआ। हमने ये पढ़ा है हमारी पिछली क्लास में। तो देखिए चार ग्रह जो है शुक्र, बुध, शुक्र, पृथ्वी, नहीं सॉरी बुध, हाँ सॉरी सही बोल रही हूँ मैं, बुध, शुक्र और पृथ्वी और उसके बाद में मंगल, है ना, ये जो ग्रह है इन्हें बोले जाएंगे हम प्राथमिक ग्रह। और उसके बाद शुरू होता है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। ये इस प्रकार सीक्वेंस चलती रहेगी, जैसे ये सूरज, उसके बाद आ गया हमारा बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी और फिर मंगल, फिर यहाँ पे बृहस्पति और उसके बाद में शनि, फिर अरुण और वरुण, और जैसे ये है हमारा सूरज। ये इस प्रकार ये, ये सब ऐसे इस प्रकार से घूमते रहते हैं और सूरज के चारों ओर परिक्रमा करते रहते हैं। आपने कई बार टीवी वगैरह में सब में देखा होगा, इस प्रकार इनको दिखाया जाता है, ठीक है। अब देखिए ये जो आगे वाले चार ग्रह हैं कौन से, शुक्र, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इन्हें कहा जाता है प्राथमिक ग्रह। अभी जैसे हमने बात करी थी, क्योंकि ये इन ये जैसे पृथ्वी बनी हुई है शैलों से और धातु से, ये भी उसी प्रकार बने हुए हैं। अब यहाँ पे बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये किससे बने हुए हैं, वायु से बने हुए हैं। और वायु में किसकी ज़्यादा मात्रा है, हाइड्रोजन और हीलियम की ज़्यादा मात्रा है, और बहुत विशाल ग्रह हैं। अब देखो ये जब धातु से और शैलों से बने हैं तो इनका घनत्व क्या होगा, ज़्यादा होगा। प्राथमिक ग्रह बोला है क्योंकि इनके पृथ्वी के समान इनकी संरचना हुई है। और ये जब वायु गैसों से बने हुए हैं तो ये कैसे होंगे? हल्के होंगे, है ना? तो ये कौन सी गैसों से बने हुए हैं? हाइड्रोजन और हीलियम से। ये जो चीज़ें हैं मोस्ट हाइड्रोजन हीलियम से बने, ये याद रखना। एक बात और मैं बता दूं आपको कि देखिए जो मंगल और बृहस्पति आ रही है, इसके बीच में शुद्ध ग्रह की पट्टी है, यानी छोटे छोटे ग्रहों के टुकड़े हैं वो यहाँ पे हैं। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में क्या आ जाएगी? शुद्ध ग्रह की पट्टी आ जाएगी, ठीक है। <clears throat> मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा ये टॉपिक। जो पहले चार ग्रह हैं उनको प्राथमिक ग्रह कहा जाता है, और जो बाद के जो चार ग्रह हैं उनको जोवियन ग्रह कहा जाता है। और वो किससे बने हुए हैं? गैसों से बने हुए हैं। कौन सी गैसों से? हाइड्रोजन और हीलियम गैसों से ये बने हुए हैं, ठीक है। अब देखिए, अभी तक प्लेटो को भी एक ग्रह माना जाता था, परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक में ये निर्णय लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलीय पिंड तथा प्लेटो बौने ग्रह कहे जा सकते हैं, ठीक है ना। अभी जैसे मैंने आपको बता दिया था कि भाई देखो 2006 में जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय एक संगठन बना हुआ है, उसने कहा कि अब प्लेटो में वह विशेषता नहीं रही है जो कि एक ग्रह में होनी चाहिए, इसलिए उसको प्लेटो प्लेटो को जो ग्रहों की श्रेणी से निकाल दिया गया और उसे किस श्रेणी में रखा गया? बौने ग्रहों की श्रेणी में रखा गया। और कब रखा गया? 2006 में। मोस्ट क्वेश्चन है, जीके के हिसाब से भी मोस्ट है और आपकी बुक में आया हुआ है तो ये मोस्ट है ही है, ठीक है। अब एक बात, हमने जब हमारी कल की जो पिछली क्लास हुई थी उसमें एक प्रकाश वर्ष की बात की थी कि प्रकाश वर्ष क्या है और ये सब कुछ हमने पढ़ा था। मेरे पास एक बहन का मैसेज आया कि बहन जी उसमें एक दे रखा है, एक संख्या दे रखी है नौ पॉइंट चार छः और इंटू दस एक हज़ार बारह, ये क्या चीज़ है थोड़ा हमें विस्तार से समझाइए। तो एक बार इसके बारे में हम प्रकाश वर्ष के बारे में और जानकारी देख लेते हैं। देखिए, हमने बात करी थी कि हमारा जो ब्रह्मांड है या हमारा अंतरिक्ष है वो इतना विशाल है कि हम उसे किलोमीटर या मीटर में नहीं नाप सकते कि भाई इतने मीटर है या इतना किलोमीटर है, उसमें हम नाप नहीं सकते। तो इसको नापने के लिए वैज्ञानिकों ने एक पद्धति बनाई, प्रकाश वर्ष उसे कहा जाता है। अब प्रकाश वर्ष कैसे कहेंगे उसको, उसको एक बार हम देख लेते हैं कि प्रकाश वर्ष की गति तीन लाख किमी प्रति सेकंड होती है, यानी एक सेकंड में प्रकाश जो है हमारा जो सूरज से नीचे पृथ्वी पे आ रहा है वो कितना कवर कर लेते हैं जगह, वो तीन लाख किमी कवर कर लेता है। कितनी जगह कवर कर रहा है? तीन लाख किमी। याद रखिएगा इस बात को आप ना, कितनी किमी एक सेकंड में, ओनली फॉर एक सेकंड में कितनी किमी तय कर रहा है? तीन लाख किमी तय कर रहा है, ठीक है ना। विचारने यह है कि एक साल में प्रकाश वर्ष कितनी दूरी तय करेगा। अब आप देखिए, जब एक सेकंड में वो तीन लाख वर्ग किमी दूरी तय करता है, आपको पता है कि एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस होते हैं, ठीक है ना। अब एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? साठ मिनट होते हैं, आपको पता ही है।
एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं? सात सेकंड होते हैं, आपको वो भी पता है। तो अगर एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं तो चौबीस इंटू साठ तो कितने हो गए? चौदह सौ चालीस तो कितने हो जाएँगे? मिनट हो जाएँगे। कितने मिनट हो जाएँगे? एक दिन में चौदह सौ चालीस मिनट होते हैं। अब इन चौदह सौ चालीस मिनट को हम सेकंड में कन्वर्ट करें, है ना? चौदह सौ जो चालीस मिनट हो रहे हैं, इनको हम सेकंड में करें। देखो ये स्लाइड है तो इसमें ढंग से हो नहीं रहा है। तो एक दिन में कितने सेकंड होंगे? छियासी हज़ार चार सौ, ठीक है ना, सेकंड होंगे। अब आप देख लीजिए कि जब वो एक मिनट में तीस लाख किमी तय करता है तो वो छियासी लाख हज़ार और चार सौ सेकंड में वो कितनी किमी दूर करेगा, है ना। अब इसको जब हम कन्वर्ट करते हैं तो वो स्लाइड पे इतनी बड़ी जो गणित की है वो हो नहीं पाएगी, इसलिए मैंने आपको ये बताया है कि एक मिनट में, सॉरी एक सेकंड में वो तीन लाख किमी प्रकाश हमारी पृथ्वी को नाप रहा है, मतलब पृथ्वी के तीन लाख किमी तक वो फैल जाता है एक सेकंड में, तो वो छियासी हज़ार चार सौ सेकंड में वो कितना दूर कर लेगा। ये हम बात कर रहे हैं एक दिन की, ठीक है ना, एक दिन में वो कितना दूरी नाप लेगा। उसके बाद हम जब एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ, आपको पता ही है, वन फोर्थ और है ना, सवा तीन सौ पैंसठ है ना। तो वो देखिए कि आप एक साल में कितने वो दूरी तक मापेगा, ठीक है ना। ये देखो मैथ का सवाल हो जाता है और आप इसको आप, आप खुद अपनी कॉपी में बैठ के इसको आप हल कर सकते हैं। तो ये जो नौ पॉइंट छियालीस इंटू एक हज़ार बारह जो आ रखी है संख्या, वो आ जाएगी। और बाद में जो आठ पॉइंट तीन ग्यारह ग्यारह आता है ना कि प्रकाश वर्ष के संदर्भ में ये प्रकाश वर्ष का केवल आठ पॉइंट तीन ग्यारह ग्यारह है, तो वो संख्या भी आ जाएगी। तो इस प्रकार आपको उसमें कन्वर्ट करना है कि एक चौबीस घंटे में छियासी हज़ार चार सौ सेकंड होते हैं, तो एक साल में कितने सेकंड होंगे, और फिर एक सेकंड में वो कितने किलोमीटर, कितने किलोमीटर का तय करेगा, तीन लाख में। तो अब आप देख लीजिए कि इसका कितना बड़ा एक स्ट्रक्चर बनेगा, और वही क्या कहलाता है, प्रकाश वर्ष कहलाता है। मेरे हिसाब से प्रकाश वर्ष वाला भी तो आपको थोड़ा समझ में आ गया होगा। जब हम मिलेंगे फेस टू फेस तो मैं आपको बोर्ड पे इसको सारा और बताऊंगी, और एक दिन ऐसा भी कर लेंगे कि शायद स्लाइड पे ही कोशिश करूँगी कि इसको और भी समझा सकूँ, क्योंकि स्लाइड पे चल नहीं रहे हैं, ये मैं लिखती हूँ जीरो और दिखता है छः, इसलिए आज मैंने की क्लास में हम इतना ही देखेंगे। जो हमारी अगली क्लास होगी उसके बारे में हम विस्तारपूर्ण से और बात करेंगे। आज की क्लास में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।